हाय फ्रेंड्स, हमारे पास canon का 2270, मतलब ये इसमें कोई सा भी मॉडल आपका हो इस टाइप का, तो इसमें एक कॉमन प्रॉब्लम आता है जो कि बहुत कमेंट आया हुआ है कि इसके ऊपर वीडियो बनाइए। तो इस टाइप का प्रॉब्लम आता है, मैं जैसे कि रखा हुआ हूँ, इस टाइप में हो के पेपर आउट हो जाएगा या फिर पेपर जाम हो जाएगा। तो दोनों कंडीशन में इस इस टाइप का प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए इसको अगर खोलेंगे तो इसको जेड फोल्ड पेपर जाम भी बोलते हैं। तो इसको जब खोलेंगे तो ये जेड टाइप का हो गया होता है, ठीक है। तो इसी टाइप का पेपर हो के निकल आएगा बाहर यहाँ पे आउटपुट पे, या फिर आपका जाम हो जाएगा राइट साइड पे, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे तो इसके बारे में मैं आज वीडियो बनाया हूँ, ठीक है। तो खासकर इसको जेड फोल्ड प्रॉब्लम बोलते हैं, paper jam. तो इसी के बारे में मैं आज वीडियो बनाया हूँ। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि हमारे इसी तरीके का वीडियो हमेशा इस चैनल पे डालते रहते हैं, ठीक है। तो जो कि आपका आ, एक जो टेक्नीशियन का चार्ज होता है जो बच जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी आप प्रॉब्लम को कैसे कैसे किस किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं तो इसका सोल्यूशन देखेंगे। तो पहला प्रोसेस इसका क्या है, अगर इस टाइप का प्रॉब्लम हुए आपको पहले पता करना है ये फर्स्ट ट्रे, ये सेकंड ट्रे और ये बाईपास, ठीक है। राइट साइड में जो बाईपास होता है, तो ये तीन है। आपको पहले पता करना होगा आपको किस ट्रे से ये प्रॉब्लम होता है, ठीक है। ये मैं पहले बता रहा हूँ ट्रे से, क्योंकि अगर आपका ट्रे से प्रॉब्लम होता होगा तो इस ट्रे से प्रॉब्लम हो सकता है, इस ट्रे से प्रॉब्लम हो सकता है, बाईपास से प्रॉब्लम हो सकता है। तो अगर तीनों में सेम प्रॉब्लम इसी तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है जेड फोल्ड टाइप का, तो आपको उसका अलग सोल्यूशन होता है। तो मैं उसका सोल्यूशन जो है लास्ट में बताऊंगा। अगर आपका सिंगल कोई सा भी ट्रे, जैसे कि इसी फर्स्ट ट्रे ए फोर से आप पेपर चलाते हैं तो इसी तरीके का प्रॉब्लम होता है, तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो पहला प्रोसेस क्या है इसका, तो पहले प्रोसेस में आप करेंगे क्या, ये ट्रे को आप बाहर निकाल लेंगे, ठीक है, बाहर निकाल लेंगे और इस साइड का डोर जो होता है ओपन कर लेंगे, ये डोर भी पूरा खोल देंगे, ठीक है। तो ये पहला प्रोसेस आपको बता रहा हूँ। तो इसी तरीके से बताऊँ तो यहाँ पे देखेंगे आप तीन रबर लगा होता है, पिकअप, फीडर, सेपरेशन, ठीक है। तो उन तीनों को अगर खराब हो गया, देखिए इस साइड में दिखा रहा हूँ, तो इसको निकालने का तरीका भी मैं बताया हूँ। तो यहाँ पे एक छोटा सा लॉक दिया होता है, इसको थोड़ा प्रेस करेंगे ये बाहर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे एक क्लच दिखता है, ठीक है, इसको भी आप बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो पहला प्रोसेस आपको करके चेक करना है, तीनों रबर चेक कर चेंज करना है, ठीक है, ठीक है, तीनों रबर चेंज करना है। उसके बाद में ये फोम रबर के पास जो ये जो क्लच होता है, ठीक है, तो इसको आप क्या करना है, दस मिनट या पंद्रह मिनट पेट्रोल या फिर किरोसिन में इसको डुबो के रखना है। उसके बाद में फिर इसको साफ करके इसको लगाना है। तो ये होता है पहला प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ। पहले में आपको पिकअप रबर अगर ख़राब हो गया हो तो चेक चेंज करना है, ठीक है। दूसरे में ये क्लच निकाल के इसको पेट्रोल में या फिर किरोसिन में दस मिनट साफ करके इसको लगाना है। इसको लगाने के लिए इस साइड में आएंगे, इसको यहाँ पे लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद में आपको चेक करना है ये फोम रबर, ठीक है। तो ये फोम रबर क्या होता है ना, जो आप नया रबर लगाते हैं, क्योंकि ये बेस वाला रबर होता है, कभी-कभी बिना बेस वाला भी रबर आप मंगाते हैं, तो उसमें आप क्या करेंगे ना, ये जो रबर लगा हुआ है ये तो बहुत खराब रबर है, तो ये आपका फिक्स नहीं होगा, ठीक है। इस सिचुएशन में क्या होगा ना, ये जो रबर है ये पूरा फिक्स नहीं होगा। अगर इसको आप घुमाएंगे, इस यहाँ से एक हाथ में पकड़ के इसको आगे पीछे करेंगे तो ये रबर बेस एक जगह में रहेगा और रबर घूमते चलेगा, ठीक है। तो इस सिचुएशन में भी आपका इस टाइप का प्रॉब्लम होगा। तो इसको आपको क्या करना है, तो इस पिकअप रबर को थोड़ा बाहर साइड निकाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई फेविक्विक लगा के इसको फिर ऐसे वापस से साइज कर देना है। या फिर सबसे बेहतर है आप जब भी मार्केट से पिकअप रबर लाएं तो बेस वाला रबर लेके आ जाएं, तो जो कि ये बेस के साथ में रबर आता है तो इसको पूरा लेके आ जाएं, ठीक है। तो चलिए इस रबर का को मैं लगा देता हूँ, ठीक है। ये हो गया आपका पहला प्रोसेस जो आपको चेक करना है, ठीक है। तो दूसरे में आप आएंगे, यहाँ पे जो व्हाइट कलर का पुली दिया हुआ है, देखिए ये आपका फ्री चलना चाहिए। कभी कभी क्या होता है ना, पेपर का डस्ट इस पे जाम होके तो ये जाम चल जाता है, तो इसको थोड़ा जाम चले, फ्री चल रहा है, ठीक है। ये सेकंड दूसरा प्रोसेस हो गया। तीसरे में आएंगे, ये जो रॉड दिख रहा है, ठीक है, तो ये कभी कभार क्या होता है ना, जाम हो जाता है, तो इसके यहाँ पे इस साइड में और इस साइड में आप ऑयल देके इसको फ्री कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आएंगे इस लीवर के पास, ठीक है। और से देखिए इसको रजिस्ट्रेशन लीवर बोलते हैं। इसका फुल वीडियो मेरे मेरे चैनल पे मौजूद है, जो कि इसको खोल के आप चेंज कर भी कर सकते हैं, अगर एक खींच जाए तो चेंज कर सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम का क्या मैं सोल्यूशन क्या बता रहा हूँ, ये देखिए, ये जो रब, देखिए नहीं, ये जो आपका लीवर है, तो इसको जब आप छोड़ते हैं थोड़ा ढील आराम से, नॉर्मल से इसका फंक्शन होना चाहिए, ठीक है। तो कभी कभार क्या होता है ना, टेक्नीशियन अगर आपका उसको ठीक से नहीं पता होगा तो इस रजिस्ट्रेशन का जो लीवर होता है तो उसको क्या करता है, स्प्रिंग थोड़ा टाइट कर देता है, जिस वजह से ये बहुत टाइट से फंक्शन करता है और पेपर उसी टाइप का जेड फोल्ड होने लगता है। और एक तो चीज़ इसमें क्या होता है ना, तो ये जो रजिस्ट्रेशन लीवर है इसको थोड़ा नीचे की तरफ दाबेंगे, ठीक है, दाब के छोड़ देंगे, फिर इसको हल्का सा ऊपर की तरफ जब उठाएंगे तो इसको ये थोड़ा लॉक होने टाइप का लगेगा आपको, जैसा कि ये जैसा अभी मैं टेक रहा हूँ इसको आराम से उड़ जा रहा है, ठीक है, तो वो थोड़ा लॉक होने टाइप का लगेगा। तो जब लॉक होने टाइप का लगे तो तब आपको क्या करना है, ये जो रजिस्ट्रेशन लीवर है वो यहाँ तक का आया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ तक का आया हुआ है। अब जब मार्क करेंगे दिखा रहा हूँ आपको, देखिए यहाँ पे फंक्शन कर रहा है, ठीक है। तो ये जो फंक्शन कर रहा है ये अंदर की तरफ एक प्लेट लगा होता है जिसपे आप टच करता है, ठीक है। ये देखिए ये जो यहाँ पे जो इसके अंदर में ये फंक्शन करता है, ठीक है। ये क्या होता है ना, कभी कभी उसमें क्या होता है, फोम लगा होता है जो कि इसको लॉक करता रहता है, तो उसको फोम को आपको निकालना होगा। तो उस फोम को निकालने के लिए मैं आपको आसान तरीका बता रहा हूँ, पूरा मशीन को ना खोलें। ये जो डीपी यूनिट होता है यहाँ पर, इसको आप इस साइड से बाहर कर देंगे। बाहर कर देने के बाद में यहाँ से उंगली डालेंगे तो प्लेट आपको दिखेगा, ठीक है। तो प्लेट में एक हल्का छोटा सा फोम टाइप का लगा होता है, उसको आप निकाल लेंगे और वो आपका उसको निकाल देने के बाद में ये आपका देखेंगे पूरा फ्री से फंक्शन करेगा। देखिए यही प्लेट जो दिया हुआ है, प्लेट, ठीक है, आपको दिखा रहा हूँ, यही जो प्लेट दिख रहा है ये इसी प्लेट में वो फोम लगा होता है, ठीक है। देखिए ये जैसा आप वहाँ पर आप चेक करेंगे, देखिए ये जो यहाँ पे आप हम यहाँ पे हम लीवर ऑफ कर रहे हैं तो यहाँ पे वो लॉक कर रहा है, ठीक है उसको। ये देखिए इस जगह में, इस जगह में ये इसी प्लेट पे, ये जो मैं उंगली में दिखा रहा हूँ इसी प्लेट में वो लॉक कर रहा है, ठीक है। देखिए ठीक है ये तो इसको आप ये डीपी यूनिट निकाल देने के बाद में यहाँ से आप उंगली डाल के तो उस फॉर्म को आप ओपन कर सकते हैं। ये होता है आसान तरीका, क्योंकि अगर आप खोलना चाहिए तो आप पिकअप पिकअप खोल के इसको भी निकाल सकते हैं, ठीक है। ये हो जाने के बाद में फिर आप आएंगे ये रजिस्ट्रेशन रॉड। रजिस्ट्रेशन रॉड क्या होता है ना, कभी कभी चल चल के जाम हो जाता है, तो आपको क्या करना है, इस साइड में और इस साइड में ऑयल देना है और खास ध्यान रखना है इस रॉड पे, इसके जो गियर दिया हुआ है, दांती दिया हुआ है, तो इसको देखना है, क्योंकि अगर कभी कभार क्या होता है ना टूट जाता है तो इस उस वजह से भी ये प्रॉब्लम आता रहता है। तो ये नॉर्मली जेड फोल्ड का इतना ही सारा प्रॉब्लम आता है नॉर्मल में। तो इसके बाद में इसका लास्ट वाला जो प्रॉब्लम मैं आपको पहले बताया था, जो कि अगर तीनों ट्रे से चलने से अगर सेम प्रॉब्लम वही आ रहा है, ये ये जो बता रहा हूं मैं आपको, ये भी आपका तीनों ट्रे से चलने से इसी तरीके का प्रॉब्लम होगा। अगर आपको इस, ये सारा कुछ करने के बाद में फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है, ठीक है, फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है, दो चार पेज, ये जो प्रॉब्लम हो रहा है ना ये कंटिन्यू ही नहीं होगा, ये आपका दो चार आठ दस पेपर चलेगा फिर आपका जाम होगा, फिर दो चार पेज चलेगा फिर जाम होगा। तो उसके बाद अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व ना हुए तब उसको क्या करना है मैं फिर बता रहा हूँ फिर आपको आपसे। उसके बाद अगर सॉल्व ना हो तो ये मशीन का बैक साइड है, तो ये बैक साइड खोल देने के बाद में अगर आप कोशिश करेंगे तो इसको खोलने का तो करें, या फिर ना तो ना छेड़खानी मत करें, आप टेक्नीशियन बुला के आप करवा सकते हैं। तो अगर मोटर खोलने का हो तो, तो यहाँ पे एक स्क्रू दिया हुआ है ऊपर में, उसके बाद में यहाँ पे दूसरा नंबर स्क्रू है, ये तीन, और यहाँ इस साइड में एक चार, ये चार स्क्रू खोलेंगे, ये आपका जो यूनिट है पूरा बाहर निकल आएगा, जिसका कि ये कनेक्शन दो ओपन करना होगा। ये सारा खोलने के बाद में तो इसके अंदर में एक क्लच होता है, ठीक है, एक क्लच होता है, वो उस क्लच को आपको थोड़ा पेट्रोल या फिर किरोसिन या फिर जोरिक से इसको साफ करके फिर वापस से लगाना होता है। तो इसका मैं खोलने का वीडियो में बता बनाऊंगा फिर वापस से, ठीक है। तो इसी यही यही कंप्लेन से आपका normally Z fold problem solve होता है। पिकअप का जो प्रॉब्लम होता है, ये जो सॉरी मोटर के जो क्लच का प्रॉब्लम होता है, ये बहुत रेयर आता है, बहुत कम आता है। ज़्यादातर मैंने जो आपको प्रोसेस बताया तो उसी तरीके से ये प्रॉब्लम आता है। तो उसी को प्रोसेस अगर फॉलो करेंगे आप कंप्लीट, तो आपका ये जेड फोल्ड का प्रॉब्लम हट जाएगा, ठीक है। उम्मीद है हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो पर लाइक करें। और अगर आप किसी प्रॉब्लम, अगर कोई आपका दोस्त इस प्रॉब्लम में सॉल्व नहीं कर पा रहा है तो आप उसको ये वीडियो शेयर कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू.